नमस्कारदोस्तों हमारे यूट्योग चनल पर आपका स्वागत है। कि सब्सक्राइय बूम कितनी नाम किरो सबस्रेए या भी आपको हम बतते हैं लेकिन इस βार हम जो आपको बताने जा रहे हैं वह बिल्कूल ही अलग है। जी हाँ दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि जब कोई कंटरिस्टेंट हॉट सीट पर आता है, तो अमिताप बच्चन उसके लिए टिशु पेपर लेकर तयार रहते हैं, ता कि वह उसकी आखों से आंसु पुछने में मदद कर सके, और अमिताप बच्चन आंसु पुछ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और हाँ बेल आकरने के बिटन जरूर दबाएं ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकिशन सबसे पहले आप तक पहुचता रहे तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं के वी सी के ताजा अपडेट के बारे में ब बोती आराद्या का भी कई बर जिकरअमिताप बच्चन केवीसी के मच पर कर चुके हैं इतना ही नहीं अपनी बेटे अभिशेक बَच्चन और बहू अश्वरिया राय का भी जिकर अमिताप बच्चन हमेशा करते रहते हैं अब जब बिक भी अपने जीवन के असीवे पढ प्राइज की वजह सा अमिताब बच्चन की आँखों में आसू आ जाते हैं। दरसल सोनी टीवी ने अमिताब बच्चन के बर्सटे वाले दिन टेली कास्ट के जाने वाले एपिसोड का प्रोमो शेयर किया है। जो प्रोमो शेयर किया है उसमें दिख रहा है कि जब हूटर बच्चन करते हैं कि बड़े जल्दे खत्म कर दिया खेल को तभी बैक्गराउन में आवाज आती है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। लेकिन यह अमिताब बच्चन के आवाज नहीं बलके अभी शेयक बच्चन की आवाज होती है। अभी बीग बी और कंतेस्तेंट कुछ समझ पाते तब तक अभी शेयक बच्चन दोड़ते हुए आते हैं और अपने पापा से लिपड जाते हैं। अमिताब बच्चन की आँखों में आंसु आ जाते हैं इस प्रोमो को शेयर कर कैप्शन में लिखा है के बीसी के मंच पर कुछ ऐसे पलाए जो आंसु पोचते हैं सबके उन अमिताब जी के ही आँखों में आंसु छलग गये दोस्तों 11 अक्टूबर को अमिताब बच्चन का जन्मदीन होता है और इस बार जब 11 अक्टूबर की तारिख आएगी तब अमिताब बच्चन 80 साल के हो जाएंगे अभी वाक के बीसी को होस्ट कर रहे हैं तो ऐसे में सोनी चैनल वालों ने उनके बर्थने को खास बनाने के लिए खास एपिसोड तयार किया है आँविताब बच्चन के जन्मदीन के दिन इस इमोशनल एपिसोड को टेली कास्ट किया जाएगा तो दोस्तो ऐसे ही ताज़ आपडेट के देखते रहे हमारी य्ट्यूब चैनल को और इसे लाइक और सबस्क्राइब जरूर करते रहे हैं और हाँ अपने दोस्तों में से शेयर जरूर किया करें